Hello everyone, good morning India. आप सभी लोगों का स्वागत है आपके इस channel पे। तो आज का टॉपिक देख रहे हैं आपके पास कि at first they will ask you why you are doing it, but later they will ask you how you did it. तो यही यही है बोला दुनिया का सब कुछ, सब कुछ ऐसे ही चलते रहता है। कुछ भी आप नया चीज़ करने जाओगे, कुछ आप एक अच्छी प्रिपरेशन करने जाओगे, लोग बोलोगे कि लोग बोलते हैं कि क्यों कर रहे हैं करके, कुछ भी जो उनको लगता है कि यार ये क्यों कर रहा है। जब तक आप सक्सेसफुल नहीं होगे लोग आपसे पूछते रहेंगे पूछते रहेंगे। जिस दिन सक्सेसफुल होंगे ना, लोग ये पूछेंगे कि कैसे किया। आ, मैं अपना एग्जाम्पल, इसलिए मेरे को ये, ये इसलिए अच्छा टॉपिक लगा। और अपने पास टॉपिक भी मतलब कितने टॉपिक डेली बनाएंगे, तो मैं बहुत प्रैक्टिकल बातें करने पे बिलीव करता हूँ डेली ही कि आ, मैं शुरू में जब पढ़ाता था तो मेरा बैकग्राउंड IT है, सभी लोग आप जानते हो। तो मैं शुरू में पढ़ाता था तो बहुत सारे लोग अपोज करते थे कि मतलब आप IT, ये IT branch से है, ये झूठ बोल रहा है, ये कुछ तो कर रहा है जिसको आप नहीं समझ पा रहे हो स्टूडेंट लोग, और आप लोग क्यों इसको फॉलो कर रहे हो। और बहुत अपोज करते थे कॉलेज के बहुत सारे लोग, कॉलेज के बहुत सारे टीचर लोग मतलब। तो स्टूडेंट लोग शुरू में स्टूडेंट को भी शक हो जाता था, तो ऐसा तो नहीं कि मतलब कुछ गलती हो रही करके, फिर लोग रिजल्ट लाते गए, रिजल्ट लाते गए। आज में से सब लोग यही पूछते हैं कि आप IT branch के होके एक इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स इंस्ट्रूमेंटेशन ब्रांच वाले को कैसे डील करते हो। लेकिन बात वही है ना कि उस समय में लोग बोलते थे कि ये क्यों कर रहा हो। और मैं IT branch का था तो मेरे को बहुत सारे लोग बोलते थे कि सॉफ्टवेयर कंपनी ज्वाइन करो ना, मतलब तुम इसमें क्या फ्यूचर है, मतलब IT branch पूरे इंडिया में एकदम बूम पे है और IT branch grow कर रहा है, सॉफ्टवेयर करो, कोडिंग करो, आपको अगर बहुत अच्छा करना है तो बहुत एफर्ट मारो, गूगल वूगल में पहुंच जाओ, माइक्रोसॉफ्ट के साथ काम करो। अगर तुम बहुत अच्छा कोडिंग अगर कर ही लोगे और बहुत अगर लॉजिकली बहुत स्ट्रांग हो जाओगे तो तुम कहीं भी जा सकते हो। तो ये इंपॉर्टेंट नहीं था कि क्या अच्छा है, ऐसा नहीं कि टीचिंग अच्छा था या वो सॉफ्टवेयर उतना अच्छा नहीं था, कुछ अच्छा बुरा होता नहीं मेरे अकॉर्डिंग। तो मेरे को लगता था कि मैं कहाँ पे कंफर्टेबल हूँ, ये मैटर नहीं करता था कि कितना मैं कमाने वाला हूँ। मैं सब लोग स्टार्टिंग में मेरे से ज़्यादा कमा रहे थे, बेसिक ही जिन लोगों को सॉफ्टवेयर में मिलता था, लेकिन मेरे को लगता था कि मैं मैं मतलब आ, आ, मैं वो नहीं देख रहा था कि मेरे को कितना मिल रहा है, मैं देख रहा था कि मैं कंफर्टेबल कहाँ पे हूँ और मेरा जो मेरे को जीने के लिए ज़रूरी था वो सब कुछ हो रहा था, it's okay. जीने के लिए जो जरूरी हो रहा था तो वो मेरे लिए हो रहा था। तो अब मेरे से लोग पूछते हैं कि आप इतने साल की जर्नी को कैसे ऐसा किए, आप भी आज आज भी आप 16-17 साल बाद भी पढ़ाते हो तो इतना एक्साइटमेंट कैसे रहता है, कैसे आप मैनेज करते हो, इस एनर्जी को कैसे मैनेज करते हो। तो ये इतने सालों से जो होल्ड करके रखा मैं इतनी सारी चीज़ों को, उस कारण मेरी इतनी एनर्जी मेंटेन और इसके साथ मैं करता हूँ। तो आप भी अगर एक एस्पिरेंट हो, अगर एक बिजनेस करने जा रहे हो और आपको लगता है कि आपके कॉलेज में कोई GATE नहीं किया, तो लोग बोलेंगे तुम GATE क्यों कर रहे हो, पागल हो क्या। लोग पूछेंगे कि तुम क्यों नहीं बैंकिंग की प्रिपरेशन कर रहे हो, क्यों नहीं तुम दूसरा चीज कर रहे हो। तो लोग हमेशा अपोज करते हैं, ये बड़ा दुनिया का वो है। अब जैसे मैं हमेशा एमएसडी का एग्जांपल एक ले लेता हूँ, विराट कोहली एमएसडी का एग्जांपल ले लेता हूँ। तो महेंद्र सिंह धोनी से आ, लोग उस समय बोलते होंगे कि तुम यार दूसरा चीज़ करने की जगह तुम क्रिकेट खेलोगे बोलते हो, रांची से कोई क्रिकेट खेलता है क्या बताओ, और खेल भी लेगा तो रणजी खेलेगा, कहाँ तुम बात कर रहे हो करके, कहाँ तुम इंडिया टीम के लिए खेलोगे, वहाँ ना कोई गॉड फादर है कि जो तुमको मतलब कोई सिफारिश करके आगे बढ़ा देगा, क्यों सोच रहे हो करके। तो एक बार आप अगर जिद ले लिए, और अब आप पूरा अब समझ रहे हो ना, पूरा रांची उसी नाम से फेमस है, झारखंड मतलब। तो अब अब सब लोग ये पूछते हैं कि तुम कैसे किए, कैसे खेले, तुम तो बिना रणजी के एंट्री मार ली है, कैसे कैसे क्या जर्नी रही, अब सब उसकी जर्नी जानना चाहते हैं। तो दुनिया में ऐसे ही है, अगर आप फेलियर हो तो लोग बार बार बात करेंगे, बोला तो था यार मत करना करके, बोला तो था तुमको कि तुम्हारा लायक नहीं है करके। लेकिन अगर तुम उसी में हिट हो जाओगे, अगर तुम उसी को अगर नेक्स्ट लेवल पे ले जाओगे, तो लोग तुमसे पूछना चाहेंगे कि तुम कैसे किए, ये इस स्ट्रगल वाले पीरियड को कैसे जिए, जब लोग इतने डिमोटिवेटेड थे पूरे इंडिया में तो तुम कैसे किए। ये कोरोना वाला जो टाइम था जिसमें लोग डिमोटिवेटेड थे, जिसमें लोग ना वल्गर कंटेंट देख रहे थे, जिसमें लोग वेब सीरीज देख रहे थे, जिसमें लोग ना टाइम पास कर रहे थे, उस समय में तुम यार motivation कहाँ से लाए, कहाँ से तुम पढ़े। मुझे 2020 का जो ईयर था डिमोटिवेशन का ईयर है, यहाँ पे लोग ना पढ़ने से ज्यादा ना दूसरी बात कर रहे हैं, कल कुछ हो जाएगा तो पढ़ के क्या करोगे, उससे अच्छा जिंदगी जी लो, चार दिन की तो जिंदगी है, जिंदगी मिलेगी ना दोबारा, ऐसी बात करने पे बिलीव करते, तो उस समय तुम motivation कहाँ से लाए। तो एक दिन ना तुम्हारी स्टोरी पे लोग बात करना चाहेंगे कि तुम उस दौर के स्टूडेंट्स हो जिस दौर में बहुत सारे लोग निपटे हैं सिर्फ इसलिए क्योंकि सब नेगेटिव बात करते थे, सब डिमोटिंग बात करते थे। तो मैं हमेशा मानता हूं कि जब आपका टाइम, जब दौर खराब हो तो बेस्ट टाइम होता है अपने लाइफ का, बेस्ट टाइम होता है, क्योंकि लोग उस समय ना जंप मारने पे बिलीव नहीं करते, लोग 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 डाउटफुल में रहते हैं, लोगों को डेस्टिनेशन दिखता भी नहीं है, कहाँ जाना कुछ नहीं पता, कोरोना है, घर से बाहर नहीं निकल सकते, तो फिर डेस्टिनेशन की बात ही नहीं। तो लोग लोगों का motivation नहीं है इनपुट डालने में, लोगों का motivation नहीं है वर्क करने में, तो गुड टाइम है बोला, नहीं गुड टाइम नहीं है। तो बस ऐसा ही है कि लोग एक दिन पूछेंगे तुमसे, तुम्हारा सक्सेस की जर्नी पूछेंगे, तो तुम अपनी सक्सेस की जर्नी खुद लिखना चाहते हो कि नहीं लिखना चाहते हो, इंपॉर्टेंट हो। अब तुम खुद किसी से क्वेश्चन करना चाहते हो तो इट्स ओके. तुम अगर पार्टिसिपेट पब्लिक के फॉर्म में करना चाहते हो कि सर मैं तो पब्लिक का फॉर्म बनूंगा, मैं पार्टिसिपेट करूंगा पब्लिक के फॉर्म में, तो तुम कर लो यार, पब्लिक बन के पार्टिसिपेट कर लो, कोई प्रॉब्लम थोड़ी है पब्लिक बन के पार्टिसिपेट करने में, इट्स ओके. तुम चाहते हो नहीं तुमसे लोग पूछे, तुमसे लोग पूछे कि सर आप कैसे सक्सीड हुए, तो आपको फिर कुछ अलग करना पड़ेगा। तो चॉइस आपकी, हम्म चॉइस आपकी है ना। आपको क्वेश्चन पूछना है कि आपको उस जगह पे जाना है जिससे लोग क्वेश्चन पूछे, इस सक्सेस जर्नी के बारे में पूछे, इस स्ट्रगल के बारे में पूछे, कैसे आप किए हो, एक मिडिल क्लास फैमिली से उठते हुए कैसे आप किए हो, आपके पेरेंट्स कैसे मैनेज किए, आप अपने आप को कैसे मेंटेन किए, इस डिस्ट्रैक्शन वाले टाइम में जब पूरी दुनिया डिस्ट्रैक्ट हो रही है तो आप अपने आप को कैसे इन सब चीज़ से बचाए, कैसे ये जो नेगेटिव माहौल था उससे आपको अपने आप को बचा के रखे, इतनी पॉजिटिविटी कहां से लाए।
तो मेरा भी नाम ले लेना, नहीं मेरा भी नाम ले लेना, बोला कि सर हमको मोटिवेट किए थे करके। ठीक है, चॉइस है आपकी, ये भी चॉइस है, आपको नाम लेना है नहीं लेना, ये भी आपकी चॉइस है, मैं तो जस्ट ऐसे ही बोल रहा था। ठीक है, तो आप ऐसे ही ना, आप ऐसे ही स्टडी करते रहो, एंजॉय करते रहो, अपनी जर्नी को जियो, कमेंट्स करते रहो, लाइक्स करते रहो, शेयर करते रहो यार। हम बिग फैमिली बनाएंगे, एक सोसाइटी में चेंज लेके आएंगे। मैं बोल रहा हूँ ना कि एक, एक अच्छा चेंज लेके आएंगे, गुड एक एनजीओ स्टार्ट कर दियो हमें, व्हाट्सएप में स्टेटस लगाते रहो, गुड फील करते रहो, डेली एनर्जेटिक रहो। मैं डेली ही टॉपिक ढूंढता हूँ क्योंकि बड़ा टफ है ना डेली ही टॉपिक पे बात कर पाना, आसान नहीं है। और मैं बिना स्क्रिप्ट के बात करता हूँ, मतलब मैं, मैं आपको बता रहा हूँ, जस्ट वीडियो बनाने के दो मिनट पहले मैं जस्ट देखा कि अच्छा ये टॉपिक पे बात करना है, ठीक है ठीक है ठीक है चलो करते हैं, बस इतना ही, टू मिनट्स और मैं बात कर रहा हूँ आपसे। तो लाइफ में जब एक्सपीरियंस बहुत अच्छा होता है और लोगों को जज करने का आपका, आ, आपका जो, जो होता है ना नजरिया, अगर वो बड़ा गुड हो तो आप बहुत देर तक बात कर सकते हो, कनेक्टेड फॉर्म में बात कर सकते हो। तो गुड ऑब्जर्वेशन रखो, गुड नजरिया रखो, गुड करते जाओ, ठीक है। हम एक अच्छी सोसाइटी क्रिएट करेंगे, उसके लिए मेरे को आपकी जरूरत है, ठीक है। Okay, thank you, love you all.